नमस्कार, मैं विद्याशंकर तिवारी हूं इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल इन खबर के लिए, और बात करेंगे क्रांति धरा मेरठ की, जहां पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रैली करके शराब पे वार किया। शराब से उनका मतलब समाजवादी पार्टी, राष्ट्रीय लोकदल और बसपा से है। उसको लेकर के काफ़ी राजनीतिक दलों में हलचल है और प्रधानमंत्री को घेरा जा रहा है। बहरहाल हमारा मतलब ये है कि इस बार वहाँ के जो सिटिंग एमपी हैं राजेंद्र अग्रवाल, क्या वो हैट्रिक लगा पाएंगे? दो बार से सांसद है और इस बार उनका क्षेत्र में काफ़ी विरोध हो रहा था, कार्यकर्ता भी विरोध कर रहे थे टिकट देने को लेकर के। लेकिन बीजेपी की केंद्रीय चुनाव समिति जब टिकट बांटने के लिए बैठी तो अंततः उन्हीं के नाम पे मुहर लगाया। शायद उसके पास जो सर्वे से इनपुट मिले थे वो कहीं ना कहीं राजेंद्र अग्रवाल के फेवर में जा रहे थे, या यूँ कहें कि उसके पास बहुत ज़्यादा ऑप्शन नहीं थे, इसलिए उसने एक बार फिर से राजेंद्र अग्रवाल पे दांव लगाया है। लेकिन इस बार का समीकरण थोड़ा सा बदला हुआ इसलिए है क्योंकि एसपी, बीएसपी और आरएलडी ने मिल करके अपना प्रत्याशी मैदान में उतारा है और यहाँ से जो चुनाव लड़ रहे हैं वो बसपा के हाजी Yakub Qureshi चुनाव मैदान में है। हाजी Yakub Qureshi की जो इमेज है वो कट्टरवादी नेता की है, इसलिए ये दोनों को सूट कर रहा है। यानी कि जब ध्रुवीकरण करना हो, चाहे वो गठबंधन अपनी तरफ से कोशिश करे चाहे बीजेपी कोशिश करे, तो दोनों को ये सूट कर रहा है कि हिंदू और मुस्लिम मतों का इनकी कट्टरता की वजह से ध्रुवीकरण होगा। लेकिन खेल बिगाड़ रही है कांग्रेस, जहां पे कि उसने दूसरे वैसे उम्मीदवार हरेंद्र अग्रवाल को उतार दिया है, जो शायद हाजी Yakub Qureshi को तो नुकसान पहुंचाएंगे पहुंचाएंगे, बीजेपी को ज़्यादा नुकसान पहुंचाएंगे। बहरहाल, और यहाँ से उधर जो शिवपाल यादव ने प्रगतिशील समाजवादी पार्टी बनाई है, उन्होंने उतार दिया है नासिर अली को। तो कुल मिला जुला करके यहाँ का समीकरण कुछ इस तरह से बन रहा है कि दो मुस्लिम प्रत्याशी हो गए हैं और दो वैश्य प्रत्याशी हो गए हैं, तो इसमें वोटों का बंटवारा हो रहा है और इसी में बीजेपी देख रही है कि शायद उसका दांव इस बार भी लग जाए और राजेंद्र अग्रवाल हैट्रिक लगा जाए। लेकिन ये इतना आसान नहीं है। यदि पिछले पिछली बार जो मोदी लहर में चुनाव हुआ था उसके वोटों पे गौर करेंगे तो पाएंगे कि उनको जो है पाँच लाख बत्तीस हज़ार नौ सौ इक्यासी वोट मिले थे और बसपा को जो है तीन लाख छः सौ पचपन और सपा को दो लाख ग्यारह हज़ार सात सौ उनसठ। तो यदि इन दोनों मतों को जोड़ दें तो वो फिर बीस हज़ार के आसपास का अंतर रह जाता है, इसमें आरएलडी का वोट नहीं जुड़ रहा है। तो ये तीनों जो दल लड़ रहे हैं वो बहुत ही तगड़ी फाइट दे रहे हैं राजेंद्र अग्रवाल को, और कहीं ना कहीं उनके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर भी काम कर रहा है। और चूंकि यहाँ पे वैश्य और मुस्लिम और दलित काफ़ी वोट है, तो इसलिए गठबंधन को लग रहा है कि दलित मुस्लिम के सहारे उसकी नैया पार हो जाएगी, जबकि एनडीए और बीजेपी को ये लग रहा है कि जो मुस्लिमों के अगेंस्ट ध्रुवीकरण होगा वो शायद राजेंद्र अग्रवाल की नैया पार लगा दे, लेकिन कांग्रेस ने जो हरेंद्र अग्रवाल को उतारा है उससे राजेंद्र अग्रवाल की मुसीबत बढ़ी हुई सी लगती है। अब देखते हैं क्या होता है। अभी तो चुनाव में कुछ दिन है और अभी न जाने कितने रंग बदलेंगे, कितने सियासी रंग चढ़ेंगे। जो भी इसमें अपडेट होगा हम आपको बताते रहेंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.